Jai Hind दोस्तों, मैं निर्भय आपका एक बार फिर से टेक चैनल में स्वागत करता हूं। दोस्तों, अपनी पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि पी टैग या फिर पैराग्राफ टैग आखिर आपका क्या होता है, किस प्रकार से आप उसको यूज़ कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि bold tag या फिर b tag आपका HTML के अंदर क्या होता है, किस प्रकार से आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहूँगा कि अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं समय समय पर आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूँ। तो दोस्तों, बिना इस समय बर्बादी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, ये पिछले वीडियो का एक एग्जाम्पल हमारे सामने, यहाँ पर हमने एक हेडिंग और एक पैराग्राफ लिया हुआ है, जिसका आउटपुट आप देख सकते हैं, ये कुछ इस प्रकार से आता है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bold tag की। तो जैसे कि आपको नाम समझ रहा होगा, बोल्ड, बोल्ड का मतलब क्या होता है कि आपने सपोज कीजिए लिखा हुआ है कुछ टेक्स्ट, जैसे कि लिखा हुआ है आपने हेलो, तो इसको थोड़ा और गहरा करना हो, बोल्ड करना हो, इसी को आप बोल्ड बोलते हैं। कुछ गहरा कर देना, कुछ मोटा सा कर देना टेक्स्ट हो, वही आपका बोल्ड कहलाता है। और इस बोल्ड के लिए, इस bold effect के लिए आप बी का यूज़ करते हैं। ये b tag आपका सेल्फ क्लोजिंग टैग नहीं होता, ये एक पेयर टैग होता है, यानी कि ये बी स्टार्ट हो रहा है तो ये बी क्लोज भी होगा। क्लोज करने के लिए आप फॉरवर्ड स्लैश और बी का यूज़ करेंगे, और आप इन दोनों टैग के बीच में कुछ भी लिखेंगे तो वो आपका एक बोल्ड हो जाएगा। अब मैं इसको एक एग्जांपल आपको समझाता हूं कि this is my first paragraph. अगर मुझे ये फर्स्ट जो है, ये फर्स्ट जो आपका एक स्ट्रिंग लिखी हुई है, इसको मुझे अगर बोल्ड करना हो तो मैं इसे किस प्रकार से कर सकता हूं, वह आप देखिए। सबसे पहले मैं पैराग्राफ टैग के अंदर जाता हूं और इस टैग के अंदर भी आप एक टैग लिख सकते हैं। ये बात आपको मैंने अभी तक आपको नहीं बताई थी कि आप एक टैग के अंदर मल्टीपल टैग भी लिख सकते हैं। आपको समझ जाना चाहिए क्योंकि HTML tag के अंदर आप हेड, बॉडी, हेड के अंदर टाइटल, ये सब यूज़ कर ही रहे हैं, तो यानी कि आप नेस्टिंग का भी यूज़ कर सकते हैं। तो दिस इज माई फर्स्ट. तो फर्स्ट को आप b tag लिखेंगे और इस b tag को आपने स्टार्ट किया तो आप इसको क्लोज भी करेंगे। तो ये क्लोजिंग टैग को यहाँ से कट करके मैं इस फर्स्ट के बाद लिख देता हूँ। तो आप देखेंगे कि bold tag के बीच में मैंने फर्स्ट लिख दिया है। कंट्रोल से सेव करके ब्राउजर पे जाता हूँ और यहाँ पर जैसे मैं रिफ्रेश करूँगा तो आप देखिएगा, मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ कि this is my first paragraph जो है, ये फर्स्ट जो है वो बोल्ड हो जाएगा। कंट्रोल ऐसे सेव किया, ब्राउजर पे गए F5, आप यहाँ देखेंगे कि ये जो फर्स्ट था वो बोल्ड हो चुका है, यानी कि b tag आपका इस प्रकार से यूज होता है। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई तो कृपया इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। अगर इस चैनल पर नए तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।